स्टॉक एक्सरे, हम बात करेंगे आज बैंकिंग स्पेस में, जहां पर कि बैंकों के नतीजे आते हुए दिखाई देंगे और इनका एक इम्पैक्ट भी हमें जनरली काउंटर्स पर देखने के लिए मिलता है। Pre result, post result reaction होता है। तो बैंकिंग शेयर में अगर हम देखें तो Axis Bank के नतीजों से शुरू करते हैं, जिसके नतीजे सबसे पहले आते हुए दिखाई देंगे दिग्गज बैंकों में। 17 अक्टूबर को ये नतीजे होंगे। कम बैंक की अगर नेट इंटरेस्ट इनकम में देखें तो करीब 11% का जंप और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में करीब 13% का जंप देखने के लिए मिल सकता है। मैं एक एक करके सभी काउंटर्स पर डिस्कस करता जाऊंगा रवि सर से। Axis Bank सर, कैसा दिख रहा है आपको? 11% का जंप एनआईआई, 13% का जंप प्रॉफिट में, क्या करें सर?
देखिए, आपके स्टॉक एक्सरे में तो हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, पूरे प्रोग्राम को ज़रूर वॉच करके चलिएगा, क्योंकि मैं आपकी एक रैंकिंग भी बताऊंगा, एक्सिस, आईसीआईसीआई और कोटक में कौन जीतेगा, पेयर ट्रेड करना है तो उसके लिए भी, लेकिन वो लास्ट में बात करेंगे। फिलहाल एक्सिस की बात कर लेते हैं। देखिए, इसमें कोई डाउट नहीं है कि स्टॉक जो है वो तीन महीने में दस परसेंट करेक्ट हुआ है और अपने हाइस से एक साल में पंद्रह परसेंट जो रिटर्न आपको पच्चीस परसेंट मिल रही थी वो पंद्रह परसेंट मिल रही है। और लेकिन अभी नंबर्स की बात की जाए तो एक पॉजिटिव ट्रेंड में है, थोड़ा करेक्शन आ सकता है। करेक्शन कितना आ सकता है? ज़्यादा से ज़्यादा ग्यारह सौ, ग्यारह सौ बीस के आसपास के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म पे कितना जाएगा? बारह सौ पचास के टारगेट यहाँ पर आते हुए अचीव होते हुए नजर आ सकते हैं। फिलहाल फंडामेंटल नंबर्स काफ़ी नॉर्मल है, नंबर्स का इंपैक्ट देखा जाए तो डिप पे खरीदारी की राय बनती है।
बिल्कुल, मैं इनके क्यू ऑन क्यू नंबर भी बता देता हूँ। क्यू ऑन क्यू में भी करीब 10% की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है और एनआईआई में करीब एक दशमलव तीन परसेंट की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है और क्यू ऑन क्यू और प्रॉफिट में भी करीब 10% की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी ठीक ही रहेगा और डबल डिजिट में रहेगा वाई ओ वाई बेसिस पर। तो सर ने बता दिए कि कौन सी आपको रेंज रखनी है Axis Bank पर। सर दूसरा bank AU Small Finance Bank, इसकी जनरली कम बात होती है, लेकिन इसमें एक खबर और भी जुड़ी हुई है कि हो सकता है कि इसको जो बैंकिंग लाइसेंस के लिए जो इसने आवेदन दिया हुआ था उस पर कुछ क्लैरिटी मैनेजमेंट अपनी कॉन कॉल में देता हुआ दिखाई दे। इसके रिजल्ट्स प्राइवेट बैंक्स में one of the best results देखने के लिए मिलेंगे। 23 अक्टूबर को रिजल्ट है इसके। अट्ठावन परसेंट इसके नेट इंटरेस्ट इनकम में बढ़त देखने के लिए मिल सकती है, वहीं प्रॉफिट में करीब बाईस दशमलव आठ परसेंट की ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है। सर क्या करना चाहिए इस काउंटर पर?
देखिए, थोड़ा सा अभी करेक्शन और देखने को मिलेगा और जो आपने बात कही कि जो जो लाइसेंस वाली बात है वो थोड़ा सा यहाँ पर जो है वो एक निगेटिविटी क्रिएट करती हुई नजर आई, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लियरिटी नहीं थी, लेकिन फिर भी फंडामेंटल नंबर्स यहाँ पर अच्छे हैं, बैंक की पकड़ अच्छी है और इसी वजह से सात सौ पचपन रुपए का हाई बनता हुआ नजर आया। अभी चल रहा है यहाँ पर छः सौ पंचानवे, तो थोड़ा करेक्शन फेज में है। करेक्शन आ सकता है 650 से 660 के लेवल के आसपास। तो उन लेवल्स पर अगर आता है तो वापस जब रिजल्ट इसका अनाउंसमेंट होगा और 650 का लेवल चल रहा हो तो बाय करना है। लेकिन अगर रिजल्ट अनाउंसमेंट हो रहा हो 700 चल रहा हो तो बाय मत करिएगा, क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा नहीं होगा। तो इस टाइप की स्ट्रैटेजी को मोमेंट्री स्ट्रैटेजी बनाकर रखिए और रिजल्ट का भी फायदा उठाइए और स्टॉक के ट्रेंड का भी फायदा उठाइए।
बिल्कुल, तो ट्रेंड का भी फ़ायदा उठाना है और रिजल्ट्स का भी, तो ये दोनों ही बातें रवि सर ने हमें बता दी हैं। नेक्स्ट काउंटर सर, बाजार का सबसे बड़ा दिग्गज, बैंकिंग का सबसे बड़ा दिग्गज HDFC Bank, यहाँ पर प्राइवेट स्पेस में देखें तो बैंक निफ्टी घुमाने की क्षमता तो ये सबसे बड़ी रखता है। 8.9 परसेंट की ग्रोथ एनआईआई में और प्रॉफिट करीब 2.4 परसेंट ही बढ़ता हुआ दिखाई देगा। 19 अक्टूबर को रिजल्ट है सर, कैसे ट्रेड करना चाहिए इस काउंटर को नतीजों से पहले?
देखिए विवेक जी, इस स्टॉक की मैं अगर बात करता हूँ ना तो मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक ने बड़ा तंग किया लोगों को। जब तक लोग इसको लेकर बैठे रहे तब तक इसने कोई रिटर्न नहीं दी। In fact year on year return देखते हैं तो सबसे अंडर परफॉर्मेंस बैंक में आता है। जो अभी हमने दो कंपैरिजन किए उसके कंपैरिजन में भी एक साल में आई है सात परसेंट के रिटर्न, तीन साल में आई है सिर्फ एक परसेंट के रिटर्न। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? तो यहाँ पर आपको ज़रूरत है कि आप इस पर बहुत लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी बनाकर मत चलिए। हो सकता है आपको दिग्गज कहते हो, बहुत लॉन्ग टर्म बनाकर चलिए। देखिए ट्रेंड ही आपका फ्रेंड है, प्रॉफिट ही मेरा सबसे बड़ा फ्रेंड है, तो फिर प्रॉफिट लेने की क्षमता रखिए। जब भी 1800 के भाव दिखे काटने में संकोच मत करिए, और जब भी 1600 के आसपास या 1580 के आसपास आए तो बाय करने में भी संकोच मत करिए। अगर आप stockmarket पे लाइव रहते हैं, जुड़े रहते हैं, तो ये स्ट्रैटेजी और ये रेट की स्ट्रैटेजी यहाँ पर रखिए। फिलहाल रिजल्ट में थोड़े करेक्शन के संकेत हैं। करेक्शन कितना आएगा वो बता दिया आपको, 1580 तक आ सकता है, उन लेवल्स पर आता है तो वापस से विवेक जी को पकड़ना है, न्यूज़ अपडेट लेना है, रिजल्ट का इंपैक्ट समझना है और फिर चढ़ जाना है प्रॉफिट के लिए।
बिल्कुल, तो यहाँ पर HDFC Bank में बैंक में क्या करना है सर ने पूरा डिटेल में आपको समझा दिया है। Next counter sir Kotak bank, जिसके नतीजे 19 अक्टूबर को ही देखने के लिए मिलेंगे और 10.4 परसेंट की ग्रोथ कंपनी के एनआईआई में देखने के लिए मिलेगी, वहीं इतनी ही ग्रोथ कंपनी के प्रॉफिट में भी देखने के लिए मिलेगी। सर कैसे ट्रेड करना चाहिए कोटक बैंक को?
देखिए मैं चर्चा कर ही रहा था बड़े बैंकों की, अभी आईसीआईसीआई बचा हुआ है इसलिए मैं थोड़ा रुका हुआ हूँ, लेकिन ये भी कुछ एचडीएफसी से कम नहीं है। जैसा एचडीएफसी का बिहेवियर था, एचडीएफसी ने हमें साल में सात परसेंट रिटर्न दिया, कोटक बैंक ने और सरप्राइज किया, वो छः परसेंट भी नहीं क्रॉस कर पाया, तीन साल में निगेटिव पाँच परसेंट का रिटर्न दिया। क्यों? क्योंकि आप सही जगह पे अगर आप एंट्री करेंगे तो आपको यही बीस तीस परसेंट का प्रॉफिट भी दिखाएगा। जैसे कि साल भर इंतजार करने की जरूरत ही नहीं थी, एक वीक में स्टॉक जो है वो चार परसेंट करीब बढ़ गया, साढ़े तीन परसेंट। तो आपको सही समय पे एंट्री करनी है और उसके लिए Money9 को फॉलो करना ज़रूरी है, क्योंकि यहीं पर आप सही एंट्री कर पाएंगे। अब आते हैं स्टॉक के फंडामेंटल को समझते हैं। देखिए स्टॉक में फंडामेंटली बहुत बढ़िया स्ट्रक्चर बन रहा है और जिस हिसाब से कंपनी परफॉर्म कर रही है, कोटक बैंक अपनी ग्रोथ को, स्ट्रक्चर को आगे बढ़ा रहा है, उसके हिसाब से लॉन्ग टर्म पर बैंक की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पर आपको बने रहना है, एग्जिट नहीं करना है। दूसरा, एवरेज करना है या बाय करना है, फ्रेश बाय करना है, 1800 1780 ये लेवल आपके लिए बेस्ट बाय लेवल है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बेहतर होगा, इससे ज़्यादा करेक्शन आने के संकेत नहीं है। तो इन लेवल्स का ध्यान रखते हुए बाय करके चलते रहिएगा। और जो दिग्गज स्टॉक का कंपैरिजन है उसका रिजल्ट समरी लास्ट में जरूर बताऊंगा।
बिल्कुल, और हम समरी जानना भी चाहेंगे सर, क्योंकि आपने शुरुआत में ही समरी की बात कर दी थी कि मेरे दिमाग में कुछ स्ट्रेटजी चल रही है, वो स्ट्रेटजी तो दर्शकों को समझना बहुत ज़रूरी होगा। आप आईसीआईसीआई बैंक की ओर बात कर रहे थे सर, अगर हम देखें तो इसके भी नतीजे होंगे 26 अक्टूबर को, आठ दशमलव नौ परसेंट, छः दशमलव तीन परसेंट की ग्रोथ और साथ ही IDFC first bank, sir इसको आप काफ़ी क्लोजली ट्रैक करते हैं, बाईस दशमलव छः परसेंट की ग्रोथ इसके एनआईआई में और करीब चौबीस दशमलव दो परसेंट की ग्रोथ, डी ग्रोथ पैट में देखने के लिए मिलेगी। दोनों के ही रिजल्ट 26 अक्टूबर को हैं। सर कैसे ट्रेड करें?
देखिए, दोनों बैंकों के सिचुएशन अलग है। पहले आईसीआईसीआई बैंक की बात करते हैं। आईसीआईसीआई बैंक ने थोड़ा यहाँ पर उल्टा परफॉर्म किया है। उल्टा का मतलब है कि एचडीएफसी, कोटक और एक्सिस और एयू स्मॉल, इन जो, जो अभी कंपैरिजन हमने किया इनको पीछे छोड़ा। एक साल में 28% और तीन महीने में सिर्फ आधा परसेंट निगेटिव रहा है। तो ओवरऑल स्ट्रक्चर देखा जाए तो फिलहाल कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है। जब कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है तो थोड़ा वेट करते, बाय के फ्रेश लेवल नहीं रखते, करेक्शन आने देते 1100, 1120 के आसपास तक का। रिजल्ट के बाद थोड़ा सा करेक्शन आएगा। ऐसा नहीं कि रिजल्ट बहुत अच्छे हैं तो जो, जो सेंटीमेंट डेवलप हुआ है वो यहाँ पर ओवर आउट हो चुका है, तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच की पॉलिसी यहाँ पर रखिए और लोअर लेवल पे बाय करने की कोशिश करिए। फिलहाल आईसीआईसीआई बैंक को अगर थोड़ा अवॉइड रखते हैं, पोर्टफोलियो में अगर प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं कर लीजिए, आएगा नीचे फिर ले लेंगे।
सर आप तीन दिग्गज बैंकों में कुछ स्ट्रेटजी बता रहे थे, कोटक बैंक, आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस या एचडीएफसी, आपने इन तीन में से शायद कुछ आ, शामिल किया था। सर बताएं वो स्ट्रेटजी क्या है?
जी देखिए, सबसे पहले पेयर ट्रेड वालों के लिए अगर आप पेयर ट्रेड करना चाहते हैं तो कोटक बैंक को प्लस कर लीजिए और आईसीआईसीआई बैंक को शॉर्ट कर लीजिए।
ओके
पेन पेपर लेकर नोट करिए, नहीं तो भूल जाएंगे जो फ्यूचर में ट्रेड करते हैं। ICICI bank short, Kotak bank plus. अब अगर यही आपको रेशियो बनाना है आई एचडीएफसी और आईसीआईसीआई के साथ में, तो क्या करना है, HDFC buy, ICICI short, यानी ये दोनों केस में आईसीआईसीआई यहाँ पर शॉर्ट पे जा रहा है। अब आते हैं कि दिग्गज टॉप लिस्टिंग में किस पे जाते हैं। ये मान के चलिए टॉप में अगर आप दौड़ लगवाएंगे तो सबसे पहले कोटक जीतने वाला है, क्योंकि कोटक 2150 के टारगेट पहले यहाँ पर दिखा सकता है। दूसरे नंबर पर कौन आएगा, एचडीएफसी आएगा। तीसरे नंबर पर कुछ खास ना रिटर्न देते हुए आने वाले, और ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना ये ज़्यादा लंबी बात नहीं है, सिर्फ 4 से 6 महीने के अंदर ये पूरा का पूरा ट्रेडिशन चेंज होता हुआ नजर आएगा। तो फिलहाल लॉन्ग टर्म के हिसाब से कोटक को प्लस करके रखिए। अब एक बैंक जो यहां पर थोड़ा सा अंडर परफॉर्म करता है और थोड़ा पॉकेट फ्रेंडली है, रिस्क सबसे कम है, वो है IDFC First Bank. सत्तर बहत्तर तिरासी आता है थक जाता है, बहत्तर आता है चढ़ना शुरू हो जाता है, बहुत वर्स्ट में जाएगा तो सत्तर के आसपास आके तो पूरी तरह से थक जाएगा। तो अगर आपको बड़ी पोजीशंस लेनी तो IDFC First को फोकस रखिए और इस पे आप एक साल का विजन रखिए। उन सब में तो चार महीने का रखना है, चार से छः महीने, लेकिन इसमें एक साल का रखिए। आगे आने वाले मल्टी बैगर स्टोरी में IDFC First Bank यहाँ पर लीड करता हुआ नजर आएगा। क्यों? मैं ये सारे फंडामेंटल और टेक्निकल की समरी बता रहा हूँ, थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन आप इस समय देखिएगा कि IDFC First Bank की वेबसाइट पे जाइए और कोटक की वेबसाइट पे जाइए, दोनों में कंपैरिजन आपको खुद मिलेगा, मेरी मत सुनिए, वहां पर जाकर फॉलो करिए, देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बैंक किस अग्रेसिव तरीके से रिस्ट्रक्चरिंग कर रहा है, कॉर्पोरेट टाई अप्स कर रहा है, कॉर्पोरेट एक्विजिशन कर रहा है, उसका फायदा IDFC First को यहाँ पर मिलेगा। तो रैंकिंग करते हैं, पहले नंबर पे IDFC First Bank, second number पर कोटक बैंक, तीसरे नंबर पर HDFC Bank, चौथे नंबर पर आता है ICICI Bank. तो स्ट्रैटेजी यही है, इसी रेशियो पे बाय और सेल करते रहिए।
बिल्कुल, भले ही IDFC First Bank की प्रॉफिट में थोड़ी सी डी ग्रोथ दिख रही है, लेकिन उसका एक रीज़न भी है कि कंपनी की जो प्रोविजनिंग है वो अब बिल्कुल लास्ट लेग में आ चुकी है, यानी कि ये क्वार्टर तो थोड़ी सी हाई रह सकती है, उसके बाद नेक्स्ट क्वार्टर से कंपनी की प्रोविजनिंग कम होगी, उसकी वजह से प्रॉफिट जो होगा वो बढ़ता हुआ दिखाई देगा Q on Q Y O Y basis. ये हम नहीं कह रहे, एम, जो मोतीलाल ओसवाल की रिसर्च रिपोर्ट है वो कह रही है। तो यहाँ पर जो एस्टिमेट्स हैं हमने उन्हीं के लिए हैं। सर पीएसयू स्पेस में अगर देखें तो जो उनकी रिपोर्ट बोलती है कि प्राइवेट बैंकिंग से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स पीएसयू में देखने के लिए मिलेंगे। Punjab National Bank, Canara Bank, SBI, और पंजाब नेशनल बैंक उसमें लीड करेगा क्योंकि इसकी जो ग्रोथ है प्रॉफिट की वो सत्तानवे परसेंट प्रॉफिट में ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी, जबकि जो इंटरेस्ट इनकम यानी कि जिसको हम ब्याज आय बोलते हैं वो करीब दस परसेंट की देखने के लिए मिलेगी। रिजल्ट डेट अभी इन तीनों ही बैंक्स की नहीं आई है, पीएनबी की भी, केनरा की भी और एसबीआई की भी, और तीनों की ही ग्रोथ पॉजिटिव साइड पर देखने के लिए मिलेगी। सर कैसे ट्रेड करें पीएसयू को?
देखिए <clears throat> इसकी अगर मैं लिस्ट बनाता हूँ तो एक बहुत बढ़िया स्टॉक है जिसे आप शायद मिस, आपने अभी इसको कंसीडर नहीं किया क्योंकि बहुत बड़ी लिस्ट थी, लंबा प्रोग्राम हो जाता, बैंक ऑफ बड़ौदा, जो कि मुझे 230-35 के लेवल पे हमेशा अट्रैक्टिव देता है।
जी जी।
और आप देखिए आज फिर 255-45 तक होके 45 पे खड़ा हुआ है। सोते जागते जब भी 235 देखिए मॉनिटर पे बाय कर लीजिए, 255 देखिए प्रॉफिट बुक कर लीजिए, लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एसबीआई के कंपैरिजन में वही एकमात्र बैंक ऐसा खड़ा होता हुआ नजर आ रहा है। अब आ जाते हैं जो आपने पीएनबी और कैनरा की बात करी। देखिए क्या होता है, जब एक बार गाड़ी पे डेंट पड़ जाता है और जब एक पत्थर पे लकीर हो जाती है तो उस लकीर को मिटाने के लिए या तो उतनी बॉडी घिसनी पड़ती है या फिर उसको जो है वो नए तरीके से स्ट्रक्चर करना पड़ता है। पीएनबी की समस्या पूरी तरह से यही है। अभी जो यहाँ पर भले वो बहुत कोशिश कर रहे हैं बैंक को डेवलप करने की, लेकिन निगेटिविटी ट्रेंड से बाहर नहीं आ रहे। अब क्यों नहीं आ रहे? बहुत से लोगों को लगता होगा कि सौ रुपये का बैंक खरीद लेते हैं, जैसे ही खरीदते हैं वो 135 हो जाता है और जब तक आप निकालने के सोचते हैं वो वापस सौ रुपये आ जाता है। तो ये आपने ट्रेंड बहुत अच्छे से देखा होगा पीएनबी पे। फिलहाल अभी के हिसाब से थोड़ा सा वेट एंड वॉच रखिए।
नब्बे रुपए पे रिस्क कम होता है, वहां पर आएगा तो बाय की राय बनेगी, लेकिन स्ट्रक्चर देखते हुए। और रही बात हायर लेवल्स की, 125 128 का दिखे तो रुकिएगा नहीं, स्टोरी मत सुनिएगा, निकल जाइएगा। फिलहाल पीएनबी को अवॉइड रखें। तीसरा जो आपने बैंक केनरा बैंक की बात करी, देखिए Canara bank no doubt fundamental काफ़ी अच्छे हैं, सेम पीएनबी के बराबर ही चल रहा है 104 105 पे, थोड़ा सा यहाँ पे रुकने की ज़रूरत है। एक 95 के आसपास अगर मिलता है तो बहुत अच्छा लेवल है, वापस से आपको ये भी 120 125 की रेंज दिखाएगा। तो पीएनबी और केनरा बैंक दोनों साथ साथ ही चलते हुए नजर आएंगे। एक बिजनेस में बड़ा है, एक न्यूज़ में बड़ा है, तो यही फर्क है। लेकिन फिलहाल स्टॉक में सेल नहीं करना, यानी कि निगेटिव ट्रेंड के लिए नहीं जाना।
बिल्कुल, तो सरकारी बैंकों पर भी स्ट्रेटजी साफ है, प्राइवेट बैंक्स पर भी हमने अमूमन जो बैंक्स के नतीजे आ रहे हैं उनको शामिल किया। लिस्ट काफ़ी लंबी है, इसलिए धीरे धीरे करके जैसे जैसे रिजल्ट्स आते जाएंगे उनको कवर करते हुए चलेंगे हम। लेकिन कुछ दर्शकों के सवाल भी कवर करते हुए चलते हैं। सर काफ़ी देर हो गई, हमारे दर्शक काफ़ी देर से वेट भी कर रहे हैं आपका। सृष्टि कुंभकार जी का सवाल है सीजी पावर पर, सर इन्होंने 736 के लिए हुए हैं, आ, इनके इमीडिएट टारगेट्स क्या होंगे सर?
<laughs> कॉन्ग्रेचुलेशन मैम, बढ़िया है, कंटिन्यू रखिए, 950 आने दीजिए, फिर सोचते हैं। नीचे में 850 के नीचे जब तक क्लोज नहीं करता तब तक तो आप बल्ले बल्ले करते रहिए।
बिल्कुल, एक हमारे दर्शक हैं चैतन्य कुमार जी बिहार से, ये पूछ रहे हैं कि सर इनके पास एस्टर डीएम के कुछ 300 शेयर पड़े हुए हैं 520 के भाव के, अब क्या करना चाहिए?
देखिए एस्टर डीएम हेल्थ केयर जो अभी चल रहा है वो तो काफ़ी कंसोलिडेशन जोन में, जब तक 430 के ऊपर नहीं निकलेगा तब तक बहुत बड़ा अप ट्रेंड नहीं आएगा। तो यहाँ पर आप बने रहिए, अभी चूंकि साइडवेज सा ट्रेंड है, बहुत ज़्यादा कुछ उछल पुछल नहीं देखने को मिल रही, या तो 400 के नीचे क्लोज करे तो एग्जिट करे, या 430 के ऊपर निकले तो फिर बढ़ेगा, तब तक अभी आपको साइडवेज जोन में रहेगा, पेशेंस बनाकर रखिए, कोई प्रॉब्लम
जी बिल्कुल। आ, साथ ही कुछ हमारे दर्शक हैं जो सवाल पूछ रहे हैं। एक हैं दीपक शर्मा जी, वो पूछ रहे हैं सिक्वेंट साइंटिफिक के इनके पास कुछ शेयर हैं सर 199 के भाव के, आ, क्या करना चाहिए इनको?
नहीं। देखिए फिलहाल तो ऐसे थोड़े से स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल स्टॉक्स लीजिए, इस तरीके के स्टॉक्स अभी थोड़ा सा अवॉइड रखिए, एग्जिट होने की राय है।
जी विमल जैन जी बोल रहे हैं कि गुड मॉर्निंग विवेक जी, आपकी मेहरबानी से हमारा पोर्टफोलियो ग्रीन है, दूसरे जो सवाल पूछते हैं उसमें मुझे भी जवाब मिल जाता है, बहुत बहुत धन्यवाद। Sir thank you very much. मुझे पता नहीं कि किस तरह से आपकी हेल्प हुई है, आ, लेकिन आप उम्मीद करता हूं कि Money9 को देखते हुए आपको काफ़ी प्रॉफिट मिला होगा और आ, आपका पोर्टफोलियो ग्रीन में, इसके लिए बहुत अच्छी बात है, खुशी होती है। एक हमारे दर्शक हैं टॉकीर अंसारी जी, ये पूछ रहे हैं कि इंडस टावर में सर 400 के रेट के इन्होंने कुछ शेयर लिए हुए हैं, अब क्या करना चाहिए इनको?
चार सौ के रेट के इंडस टावर आपने लिया है और इस समय चल रहा है 380, फिलहाल 350 के स्टॉप लॉस से बने रहिए, लेकिन फिलहाल 450 आता है तो एग्जिट भी करिए।
जी। आ, सतीश चौधरी जी का सवाल है, पीपीएसएल के इन्होंने आ, कुछ 6000 शेयर लिए हुए हैं सर चौंतीस रुपये पचास पैसे के रेट के, क्या करें?
अरे सर कचड़ा क्यों खरीदते हो, क्या चाहते हो सेकंड हैंड कपड़े पहनोगे आप जो मिलते हैं रेडियो पे? तो ऐसे स्टॉक मत लीजिए जिस पे कोई खास फंडामेंटल दम नहीं है। फिलहाल एग्जिट कर लीजिए, नहीं तो ये बत्तीस रुपये जो मिल रहा है ये आपको पंद्रह रुपये बीस रुपये मिलेगा, कोई फ़ायदा नहीं है, एग्जिट कर लीजिए।
जी। अब्दुल कयाम जी का सवाल है, एनबीसीसी पर सर साढ़े चार सौ शेयर हैं इनके पास एक सौ बाईस रुपये के, पचास एक सौ बाईस रुपये पचास पैसे के प्राइस के, क्या करें सर, होल्ड करें या फिर एग्जिट कर लें?
112 के नीचे जाता है तो ही रिस्क है, लेकिन फिलहाल मुझे लगता है एनबीसीसी ऐसा स्टॉक नहीं जिसे आप काटिए, लोअर लेवल पे एक्यूमुलेट करके ऊपर लेवल पे एग्जिट करने की भी कोशिश किया करिए। कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जिनमें आपको थोड़ा सा स्ट्रैटेजिकली चलना पड़ता है, उनमें ये स्टॉक आता है, तो फिलहाल होल्ड करके रखिए।